हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो इसका वीडियो का मतलब बच्चे के लिंग से कोई भी मतलब नहीं है, ये सिर्फ एक हमारी जो जिज्ञासा होती है कि बच्चा कब क्या करता है क्या नहीं करता है एक मदर के वोम में। तो बस ये जिज्ञासा जो है वो हमारी शांत करने के लिए हम ये वीडियो जो है वो बनाते हैं, ताकि हर एक जो मदर है, जो माँ बनने वाली है, वो जान सके। तो हम वीडियो के बारे में बताएंगे कि गर्भ में जो बच्चा होता है उसकी हलचल पहली बार कब महसूस होती है बिना अल्ट्रासाउंड के, कि कैसे पता करते हैं कि बच्चा बॉय है या गर्ल है, कैसा है हमारा बच्चा हमारे पेट के अंदर, कब किक मारता है। जब बच्चा किक मारता है तो वो खुशी होती है एक माँ को जिसका अंदाज़ा शायद ही कोई लगा सकता है। सिर्फ एक जो माँ होती है वो ही अपने बच्चे को महसूस कर सकती है। नौ महीने तक अपने बच्चे को जो गर्भ में पालती है माँ, सिर्फ वो ही अपने बच्चे की जो मूवमेंट है वो फील कर सकती है कि वो किस साइड बेबी जो मूवमेंट है वो कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ये सबसे ख़ास पल होता है हमारी लाइफ का, और स्पेशल मदर के लिए जो न्यू बोर्न बेबी की मदर है उनके लिए। तो ये डिपेंड करता है, अगर हस्बैंड वाइफ में थोड़ी बहुत भी अगर तकरार हो जाए या हम टेंशन में हैं, मूड स्विंग हो रहे हैं, तो एक जायज़ सी बात है कि बच्चा वही महसूस करेगा जो माँ महसूस करती है। अगर मदर खुश है तो बच्चा भी खुश रहता है, अच्छे से मतलब मूवमेंट है वो करता है। कई बार हो जाता है कि हस्बैंड वाइफ की नोक-झोंक हो जाती है, किसी अदर पर्सन से भी नोक-झोंक हो जाती है। कई बार हम खुद ही सैड होते हैं, कई बार ऐसा होता है कि हमारा रोने का दिल करता है, कभी हंसने का मन करता है, कभी कुछ अच्छा अच्छा खाने का मन करता है। तो एक मदर है उसकी क्रेविंग बहुत ही अलग होती है, डिफरेंट होती है। और कभी-कभी ऐसा मन करता है कि भाई बस हम किसी से बात ही ना करें, और मन ऐसा होता है कि छोटा बच्चा होता है बिल्कुल वैसा ही एक प्रेग्नेंट लेडी का मन होता है। कई बार उल्टियाँ होती है, बहुत सारी जो चीज़ें हैं उनका सामना करना पड़ता है एक प्रेग्नेंट लेडी को। तो इसके बारे में हम ये डिस्कस करेंगे कि बच्चा पहली बार किक कब मारता है, किस साइड मारता है। तो पहली बार जो किक मारता है वो बच्चा मारता है चौथे या पाँचवें महीने में, नहीं तो पाँचवें महीने के स्टार्टिंग में बच्चा किक मारना शुरू कर देता है। और बच्चा हर एक चीज़ महसूस करता है जो माँ महसूस करती है। अगर घर में लड़ाई हो रही है तो बच्चा सारी चीज़ें सुन सकता है मदर के वोम में। और म्यूज़िक सुनना भी बच्चे को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, मतलब अगर हम म्यूज़िक सुन रहे हैं तो बच्चे को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और उसकी मूवमेंट है वो थोड़ी ज़्यादा होती है।
अब हमें ये जानना है कि बेबी अगर मूवमेंट नहीं कर रहा है, किक नहीं मार रहा है पाँचवें महीने के बाद भी, तो हमें डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए। तो डॉक्टर के पास हमें जाना चाहिए छठा महीना अगर हमारा कंप्लीट हो गया है। कई बार क्या होता है कि बच्चा जो है लेट मूवमेंट करता है, कई बार जो बच्चे होते हैं आलसी होते हैं मदर वोम में, और बताया जाता है कि जो बॉय है वो बहुत आलसी होते हैं, तो लेट जो किक है वो करते हैं। तो सिक्स मंथ के बाद आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए कि बच्चा हेल्दी है या नहीं है। तो अल्ट्रासाउंड में ये सब क्लियर दिख जाता है कि डॉक्टर को कि बच्चा कैसा है और किस तरीके से अगर वो मूवमेंट कर भी रहा है और मदर को फील नहीं हो रहा है, तो ये सब अल्ट्रासाउंड में हमें पता लग जाता है। और इससे मतलब अच्छी मूवमेंट के लिए तो हमें अच्छा अच्छा जो ड्रिंक है वो करना चाहिए, मतलब जो पानी है वो पीना चाहिए, नारियल पानी और फूड है वो। कहने का मतलब ये है प्रेगनेंसी में हमें ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड लेना चाहिए, जूस हो गया, नारियल पानी हो गया, तो हमें ये सब लेना चाहिए। और बच्चे को भी थोड़ा सा मतलब लाइट फील होगा और अच्छे से पानी की जो कमी है वो भी बच्चे को नहीं होगी। तो उम्मीद है आज की वीडियो पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।